एक भारत श्रेष्ट भारत के तहट जानजगीय जिले में इन दुनों विभिन काईक्रमों का जुन किया जाला है इसी कड़ी में जिले की अकलतरा विकास खंड की ग्राम पंचैत कडगरी की शासकी प्रात्मिक शाला में सांस्कृति काईक्रमों के माध्यम से बच्चों को सिक्षा दी जा रही है स्कूल के साह सिक्षक ने दूरदर्शन से बाच्चीत में बताया कि बच्चों को एक भारत श्रेष्ट भारत के तहत देश के स्वतनतरता सेनानियों के बारे में बताये क्या इस दोरान विभिन प्रतियोगिताएं भी आउजित की जाती है उन्होंने बताया कि बच्चों को कुरोणा मा हमारी से बच्चा और सावधाने के बारे में भी जानकारी दी जा रही है साहिद सिक्षक ने बताया कि सांस्कृतिक कारेक्ट्रमों को लेकर बच्चों में भी विशेश उत्सा हराता है सांधीवे खेल के माध्यम से जल सीखते है आज शारदे नवरात्र का तीसरा दिन है आज के दिन मा चद्रगंटा की पूजा का विधान है लेकिन इस बार नवरात्री आट दिन की है इसलिए मा कुश्मान्डा की पूजा भी आज की जा रही है प्रेदेश के देवी मंदिरों में भक्ति और श्रद्धा का माहूल है प्रशासन से कुछ शर्तों के सांथ छूट मिलने के बाद श्रद्धालू भी माता के दर्शनों के लिए देवी मंदिरों में पहुँच रहे हैं मासमन्द जिला मुख्याले से करीब 22 किलोमेटर दूर पहाडी की उपर माखलारी का पवित्र स्थान है जो चारों तरफ पहाडियों से घिरा हुआ है मंदिर के पुजारी भवानिदास वैश्णों ने बताया कि माता के दर्शनों के लिए देश विदेश से लोग आते हैं वही माखलारी ट्रस्ट के कोशाद्यक्ष सुरेश चंद्राकर ने बताया कि कोरोना महामारी की कारण प्रशासन से जारी देशा निर्देशों का पालन किया जा रहा है और उसी के अनुरूब सारी विवस्थाएं की गई है इधर गर्यबन जिले में भी नवरात्री की धूम देखी जा रही है जला मुख्याले में 17 स्थानों पर देवी मा की प्रतिमा स्थापित की गई है देवी मंद्रियों और प्रतिमा पंडालों में रंग बिरंगे प्रकाश के जालणों के साथ पहुँच मार्गों पर विशेश सासर जा की गई है शिव दुर्गा मंदिर के पुजारे पंडित खड़क नंदूबे ने बताया कि आज तृति और चतूर्थी दोनों तिथी होने के चलते माता के दो रुपों की पूजा की जा रही है वही शितना मंदिर और गांदे मैदान में विराजी मादूर्गा उत्सा समीति के सदस से राजेश साहू ने बताया कि कुरोना से बचाव के लिए दिये गए देशा निर्देशों का पालन करते हुए गरबा मीना बाजार जगराता भजन संद्या सेहित अन्ने कायक्रमों क कायजन किया जा रहा है पेबिन आयजनों के दोरान सावधानी और सतर्खता बढ़ती जा रही है अंत में मुखे समाचार एक बाप है मुखी मंत्री ने कहा है कि कृष्री का विकास और किसानों का कल्यान राज्यसरकार की सर्वच प्रात्मिकता है प्रदेश की राहत आयुक ने करोणा महामारे से मृत्व्यक्तियों के परिजनों आश्रितों को राज्यापता विमोशन में दीज से चास अजार उपए की आर्थिक अनुदान साहता देने के संबन में दिशान निर्देश जारी किये भाजबा की प्रत्मिती मंदल ने राज्यपाल से मुलाकात कर कवर्धा में हुई घटना की नयाइक जाज की मांग की और भिलाईस बाज सेंत्र हिद्दोपोत और जहाजों के निर्माण में इस्तमाल होने वाली विशेश तरह की प्लेटों का भी कर रहा है निर्माण इसे के साथ ये समचा पुलेटे नहीं समात्थ हुआ नमस्कार